हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel tech study ITIपुर में। आज हम बात करने वाले सीआरपीएफ की एक बम्पर वैकेंसी आई, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल हैं, क्या क्या क्वालिफिकेशन उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ढेर सारी अपडेट आप लोगों को समय समय पर मिलती रहे। जैसा कि आप सब देख पा रहे होंगे, यहाँ पर सीआरपीएफ की जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें ये कहा गया है कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो सत्ताईस मार्च से आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। लास्ट डेट इसकी 25 अप्रैल को होगी और एडमिट कार्ड इसका कब रिलीज किया जाएगा तो 20 जून से, मतलब 20 जून से 25 जून के बीच में आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया जाएगा। और इसका जो एग्ज़ाम का डेट है वो 1 जुलाई से 13 जुलाई के बीच में आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिए जाएंगे, सीबीटी एग्ज़ाम। इसके पूरे पैटर्न के बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन टू क्वेश्चन। अगर इसके अलावा भी आपके कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ये देख सकते हैं, इनकी Official website है, ये इनका हेल्पलाइन नंबर पे कोई भी दिक्कत होती है आप यहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हैं। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे टेक्निकल एंड ट्रेडमैन दोनों की बात की। टेक्निकल मतलब Diploma और ITI वाले कैंडिडेट आराम से यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो ITI कैंडिडेट के लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर भरें आप अपने ट्रेड में। तो यहाँ पे जैसे ही हम थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे क्या कहा गया कि सबसे पहले आपका जो है सीबीटी एग्जाम कंडक्ट करा जाएगा, देन आपका पीएसटी होगा, फिर पीईटी होगा, फिर ट्रेड टेस्ट होगा, देन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल करा करके ज्वाइनिंग करा ली जाएगी। तो यहाँ पर पे ऑनलाइन एप्लीकेशन जो फॉर्म भरे जाएंगे ऑनलाइन मोड में भरे जाएंगे और उसके साथ साथ आप जो फॉर्म फिल करेंगे वो आप डोमिसाइल वहाँ देंगे। मतलब आपको जो है अलग अलग स्टेट के हिसाब से वैकेंसी जारी की गई है, तो उस स्टेट के अकॉर्डिंग आपको वहाँ का डोमिसाइल देना पड़ेगा। मतलब आपके स्टेट में जितनी वैकेंसी है आप उस उतनी ही वैकेंसी में फॉर्म फिल कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर क्या कहा गया आपका जो है उसके बाद आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा, फिर पीएसटी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी, पीईटी, फिर ट्रेड टेस्ट, फिर डीवी, फिर देन आपका मेडिकल करा के ज्वाइनिंग करा ली जाएगी। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे देख पा रहे होंगे पे स्केल काफ़ी इसका अच्छा लेवल दिखना दिख रहा है, इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार, मतलब इक्कीस हज़ार ये होगा। फिर उसके बाद डी ए एच आर ए मिलाकर के आपका तीस हज़ार प्लस सैलरी आपकी इन हैंड सैलरी आपकी बनेगी। जिसमें देख पा रहे होंगे अब वैकेंसी की बात करते हैं, वैकेंसी में देख पा रहे होंगे नौ हज़ार दो सौ बारह वैकेंसी है टोटल और बहुत अच्छी वैकेंसी, बहुत बड़ी वैकेंसी है, जिसमें से इक्यानवे सौ पाँच वैकेंसी मेल के लिए, एक सौ सात वैकेंसी फीमेल के लिए है। और यहाँ पे अलग अलग यूटी एंड स्टेट के हिसाब से यहाँ पे जारी की गई है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं कि वैकेंसी स्टेट वाइज, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर टोटल वैकेंसी 424 है, लेकिन अलग अलग Post के लिए ड्राइवर के लिए अलग है, motor mechanic, cobbler, carpenter, trailer, अलग अलग उसके लिए वैकेंसी आप देख सकते हैं। और अलग अलग उसमें क्या क्या स्टेट की कितनी कितनी वैकेंसी है आप ये भी देख पा पा रहे होंगे। और जैसे कि अगर कोई कैंडिडेट अरुणाचल प्रदेश का तो अरुणाचल प्रदेश के ही स्टेट में अपने स्टेट में डोमिसाइल पे फॉर्म फिल कर सकता है, क्योंकि अगर आप जिस स्टेट का वहाँ पे फॉर्म फिल करेंगे उस स्टेट का आपको डोमिसाइल देना होगा, जैसा कि ऊपर मेंशन किया गया है। तो अगर मैं उत्तर प्रदेश का हूँ तो मैं उत्तर प्रदेश का ही फॉर्म फिल कर सकता हूँ अपने स्टेट में, क्योंकि वहाँ पर डोमिसाइल मुझे अपलोड करना होगा। अगर गलत होता है तो वहाँ से फॉर्म आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे अलग अलग स्टेट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी मुझे देखने के लिए अभी तक मिली है उत्तर प्रदेश की तरफ से तेरह सौ चालीस पोस्ट, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे बहुत अच्छी वैकेंसी यहाँ पे उत्तर प्रदेश वालों के लिए देखने के लिए बहुत सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहीं पर आई हुई है। अब यहाँ पे बात करते हैं, देख पा रहे होंगे टोटल वैकेंसी इक्यानवे सौ पाँच वैकेंसी है। आप लोग देख लीजिएगा अलग अलग, क्योंकि मैं बनाऊँगा तो वीडियो काफ़ी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और यहाँ पे देख पा रहे हैं फीमेल की एक सौ सात जो वैकेंसी है यहाँ पे, तो अलग अलग स्टेट में अलग अलग वैकेंसी, फीमेल्स के लिए थोड़ा सा वैकेंसी कम देखने के लिए आपको मिलेगी। और देख पा रहे होंगे यहाँ पे टोटल एक सौ सात वैकेंसी है और यहाँ पे आपकी कैटेगरी वाइज भी दी गई है। और यहाँ पे हम बात करते हैं, यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे वैकेंसी ऑफ पॉइनर विंग की जो वैकेंसी है यहाँ पे उसके लिए जनरल ई डब्ल्यू एस अलग अलग उसके लिए कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे जारी की गई है। जो मेसन, प्लम्बर एंड इलेक्ट्रीशियन की है सिर्फ उनकी जारी की गई है। यहाँ पे देख पा रहे हैं टोटल ग्यारह वैकेंसी है कांस्टेबल की मेल की, उसकी जारी की गई है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे एक सर्विसमैन की बात की गई है और यहाँ नेशनलिटी आपकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होनी चाहिए, अब आप सभी भारतीय होनी चाहिए, जनरली नॉर्मल सी बात है, इंडिया कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो एज लिमिट है, एज का क्राइटेरिया जो इन्होंने डिसाइड किया है वो कांस्टेबल ड्राइवर के लिए इक्कीस से सत्ताईस साल के लिए डिसाइड किया है कि आपकी एज इक्कीस से सत्ताईस के बीच में होनी चाहिए। और जो एज काउंट की जाएगी वो एक आठ दो हज़ार तेईस से काउंट की जाएगी। और यहाँ पर वही constable, M M B, cobbler, carpenter, tailor और जब इस और सभी के लिए, ड्राइवर को छोड़कर और सभी के लिए अट्ठारह से तेईस साल आपका एज होना चाहिए। प्लम्बर, मेसन, इलेक्ट्रीशियन जो है, और इसमें भी एज एक अगस्त दो हज़ार तेईस से आपकी काउंट की जाएगी, मतलब एक अगस्त दो हज़ार तेईस तक आप अट्ठारह से तेईस के बीच में हो जाने चाहिए या इक्कीस से सत्ताईस जो कांस्टेबल ड्राइवर के लिए है उसके बीच में हो जाने चाहिए। यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी के साथ तीन साल पाँच साल की एज रिलैक्सेशन देखने के लिए मिलेगी। पीडब्ल्यूडी के केस में दस साल तक आपको एज रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल सकती है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे एक सर्विसमैन के लिए जो है एक्सप्लेन किया गया है कि एक सर्विसमैन की क्या क्या क्वालिफिकेशन है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ, तो देख पा रहे होंगे तो देख पा रहे होंगे यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की गई, जो एक अगस्त एक आठ दो हज़ार तेईस तक आपके पास ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। सिटी या ड्राइवर के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपने मैट्रिक कर रखा हो किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट बोर्ड से, उसके साथ साथ आपने जो है कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। यहाँ पे देख पा रहे होंगे क्या होनी चाहिए आपके पास, heavy transport vehicle driving licence होना चाहिए और उसके साथ साथ वहाँ पे आपका टेस्ट टेस्ट दिया जाएगा, आपको वहाँ पे ड्राइव करा कर दिखाया जाएगा, तो आपको वहाँ ड्राइव करना होगा, ये ट्रेड टेस्ट होगा वहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे सिटी मैकेनिक मोटर व्हीकल की बात करते हैं, यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपने 10th कर रखा हो या ट्वेल्थ कर रखा हो। अगर आपने 10th कर रखा है तो उसके साथ साथ दो साल का आपके पास ITI होना चाहिए, देन आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहाँ पे देख पा रहे हैं प्रैक्टिस एक्सपीरियंस दिया हुआ है फील्ड वर्क का। और उसके साथ साथ अगर ये नहीं है आपके पास तो आपके पास अप्रेंटिस सर्टिफिकेट होना चाहिए मैकेनिकल मोटर व्हीकल ट्रेड में, तो वो भी तीन साल का, और उसके साथ साथ एक साल का आपके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और सभी जो ट्रेडमैन के लिए फॉर्म है और सभी के लिए उसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया हुआ है, मिनिमम मैट्रिकुलेशन होना चाहिए आपने, या आपने जो है एक्स आर्मी पर्सनल हो, उसके साथ साथ आपके पास जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन होना चाहिए कि आप अपने काम में प्रोफिशिएंट होने चाहिए, माहिर होने चाहिए। और उसके साथ साथ अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कहीं से बनवा लेते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर पड़ेगा, क्योंकि जनरली ऐसे केस में मांग लिया जाता है। और यहाँ पे जो दिया गया पॉइनियर विंग का सिटी मेसन प्लम्बर इलेक्ट्रीशियन, जो ITI के यहाँ पे कैंडिडेट है, जो तीन ट्रेड है मेसन प्लम्बर इलेक्ट्रीशियन का, इसमें आपके पास 10th होना चाहिए। देन आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए mason plumber plumbing and electrician में। लेकिन प्रेफरेंस ये किसको देंगे, ITI के कैंडिडेट को ये प्रेफरेंस देंगे, जैसा कि इन्होंने बताया है यहाँ पे। अब हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। यहाँ पे मैं Official website का लिंक दे दूँगा। ये फॉर्म जो है सत्ताईस मार्च से अप्लाई होना शुरू हो जाएगा, पच्चीस से पच्चीस अप्रैल तक अप्लाई होगा। यहाँ पे सॉरी मिस्टेक से यहाँ तीन दिया है, यहाँ पे चार होना चाहिए, अप्रैल होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा एप्लीकेशन फ़ीस की बात करेंगे तो एप्लीकेशन फ़ीस जनरल और ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए लगेगा। S C S T female and ex service man के लिए कोई फ़ीस नहीं है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दिया हुआ है। आप पेमेंट ऑनलाइन करेंगे। और हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं तो तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि एग्ज़ाम सेंटर दिया होगा जहाँ आप सीबीटी एग्ज़ाम देंगे। तो अलग अलग स्टेट में अलग अलग सेंटर बनाएंगे। आप अपने नियरेस्ट हिसाब से आ, सेंटर चॉइस के लिए, चाहे यूपी, बिहार, कर्नाटक, तमिलनाडु, नागालैंड, जहाँ से भी उड़ीसा से, आप अपने नियरेस्ट अबाउट सेंटर को चॉइस कीजिएगा, जिससे आपको वहाँ आने जाने में कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे टेक्निकल जो एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, सबसे पहले क्योंकि आपका एग्ज़ाम होना है, सीबीटी एग्ज़ाम होना है, तो वो सीबीटी एग्ज़ाम एक अगर एक जुलाई से तेरह जुलाई के बीच में होना है, तो उसका क्या क्या किस हिसाब से पेपर पैटर्न है यहाँ देख पा रहे होंगे। सौ क्वेश्चन है टोटल, आपके सौ क्वेश्चन एग्ज़ाम में आएंगे और सौ मार्क्स के होंगे, जिसमें पच्चीस क्वेश्चन रीजनिंग के होंगे, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, मैथ के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, और उसके साथ साथ इंग्लिश या हिंदी आपको कोई एक ऑप्शनल है, इसमें से ले सकते हैं। पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, टोटल दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। टाइम ड्यूरेशन दो घंटे होगा। आपको सभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और इसके साथ साथ two point two zero point two five का निगेटिव मार्किंग है, आपको इसलिए ध्यान से रखना है कि गलत क्वेश्चन नहीं करना है। और ये मैट्रिक लेवल के आपके जो है सीबीटी एग्जाम होंगे। यहाँ पे आपको सिलेबस दिया गया जीएस जनरल रीजनिंग का, जनरल अवेयरनेस का, मैथ का, हिंदी और इंग्लिश का, तो आप लोग देख लीजिएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं पीएसटी का, तो यहाँ पे मेल की जो हाइट होगी एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। आपको अपने कुछ कैटेगरीज यहाँ पे जैसे जो नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट हैं उनको हाइट में यहाँ पे छूट दी जाएगी, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट को यहाँ पे छूट जाएगी, जम्मू वगैरह को। तो यहाँ पे चेस्ट की बात करते हैं तो 80 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। मिनिमम एक्सपेंस 5 सेंटीमीटर का आपका होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर चेस्ट का फुला होना चाहिए। और यहाँ पे अनएक्सपेंड की बात करें तो और जो कैंडिडेट है उनको भी, जो नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट है उनको यहाँ पे चेस्ट में भी थोड़ी सी छूट दी जाएगी अनएक्सपेंड के केस में। यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे फिजिकल एफिशिएंसी जो टेस्ट है पीएचटी पीईटी, इसमें जो है ड्राइवर, मोटर व्हीकल और उसके साथ साथ grinder, painter, car carpenter, brass pipe जो टेलर वगैरह हैं, इन सबको 5 किलोमीटर दौड़ना है 24 मिनट में। फीमेल को 1.6 किलोमीटर दौड़ना है 8.5 मिनट में। और यहाँ पे लद्दाख रीजन के जो हैं उसको उनको भी। और यहाँ पे जो थोड़ा सा और जो कुक वाटर और कैरियर जो सिटी बार्बर हैं, इन सबको हेयर ड्रेसर हैं, इन सबको 1.6 किलोमीटर दौड़ना है 10 मिनट में और फीमेल को 1.6 किलोमीटर दौड़ना है 12 मिनट में। और पॉइनिंग विंग के जो मेसन, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन है, इनको 1.6 किलोमीटर दौड़ना है 9 मिनट में। फीमेल की यहाँ पे कोई वैकेंसी नहीं है। और यहाँ पे पॉइनर विंग की जो सिटी या मेसन, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन है, इनको 800 मीटर दौड़ना है 5 मिनट में लद्दाख रीजन के। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो आप इसका मतलब ये है कि आप जो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं वो केवल अपने स्टेट में अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ आप अप्लाई करेंगे तो आपको वहाँ पे डोमिसाइल देना पड़ेगा, अदर स्टेट में आप अप्लाई नहीं कर सकते। आपका वेट आपकी एज, हाइट के हिसाब से और एज के हिसाब से होना चाहिए। इसके बाद आपका जो है सब सीबीटी एग्जाम होने के बाद, पीएचटी होने के बाद आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। ट्रेड टेस्ट कैसे लिया जाएगा, इसमें आपको जो है जो ड्राइवर है, इसमें आपको ड्राइविंग में आपकी नॉलेज होनी चाहिए, ट्रेड हैंडलिंग, ड्राइविंग, पार्किंग आप कैसे करना है, लाइट हैवी मीटर व्हीकल आपको पार्क करना पड़ेगा, आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। फिटर ट्रेड का जैसे कि देखिए नॉलेज आपको होना चाहिए फिटर ट्रेड में या मोटर मैकेनिक ट्रेड में, हैंडलिंग करना टूल्स को। उसके साथ साथ बगलर की जो है प्लेइंग, हैंडलिंग जो मेंटेनेंस है वो सब आप काम करने। टेलर में आपको कॉटन के कपड़े, यूनिफॉर्म कैसे सिलाई करनी, कटिंग कैसे करने, उन सब की नॉलेज होनी चाहिए। कारपेंटर, कॉबलर, पेंटर, इन सब में आपकी प्रोफेशनल नॉलेज होनी चाहिए। और उसके साथ साथ आप जहाँ पर जहाँ पर आपका एक्सपीरियंस मांगेगा वहाँ पर आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। और यहाँ पर कुक खाना बनाना आना चाहिए अच्छे से, चपाती, राइस यहाँ पे दिया हुआ, वेजिटेबल, दाल, इन सबको इडली सब बनानी आनी चाहिए। सौ सौ आदमी को खाना आपको बनाना होगा। वॉशरमैन तो सफाई करनी, सफाई आपको कैसे करना है, इन सब का अलग अलग दिया है। देन आपका डीवी करा लिया जाएगा, आप अगर ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई कर लेते हैं डीवी करा लिया जाएगा। मेरिट जो आपकी बनेगी वो सीबीटी एग्जाम के हिसाब से बनेगी। प्रेफरेंस जो जहाँ जहाँ पे दिया जाएगा वो ITI के कैंडिडेट को दिया जाएगा। तो और इसके बाद आपका मेडिकल करेंगे, मतलब ये ITI कैंडिडेट के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ है। टोटल 50 पेज का नोटिफिकेशन है। यहाँ पर आपका मेडिकल के दिया गया, आपके आई साइट वगैरह कितने होने चाहिए आप लोग देख लीजिएगा। तो वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। मोड ऑफ सिलेक्शन एक चीज़ यहाँ पर छूट गई हमारी थी, ये देख देख पा रहे होंगे आप लोग। आपको जो है इतना टेक्निकल या ट्रेड्समैन की जो कैंडिडेट है उनको जो अगर अनरिजर्व कैंडिडेट है उनको 30% सीबीटी में लाना है, तभी वो आगे के प्रोसेस में बढ़ पाएंगे, वरना वो पहले ही प्रोसेस में छँट जाएंगे। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट को 25% और ऑल जितनी भी कैटेगरी हैं एससी, एसटी, फीमेल वगैरह उन सबको 20%। जो पॉइनर विंग की जो इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, मेसन के कैंडिडेट है अनरिजर्व वालों को 35%, S C, S T, O B C, W S को 33% लाना ही होगा, तभी आप नेक्स्ट प्रोसेस में पीएचटी एंड फिजिकल के उसमें आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे कुछ एनेक्सर फॉर्म्स वगैरह दिए गए हैं, आप लोग देख लीजिएगा। वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि ऐसी ढेर सारी अपडेट आप लोग को मिलती रहे। ये जो नोटिफिकेशन है हम इसको हमारे Telegram channel tech study ITIपुर पे शेयर कर देंगे, आप वहां से ज़रूर जो है देख लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। और उसके साथ साथ हम Official website का लिंक भी दे देंगे, आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी आपको ये हमें बताइएगा। अगर आप इसका जो है फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो हमें कमेंट सेक्शन करके ये बताइएगा कि आप फॉर्म की वीडियो चाहते हैं या नहीं। वीडियो काफ़ी यूज़फुल है, इसलिए आगे तक शेयर भी कीजिएगा। जो आपके दोस्त यार मित्र जो भी कैंडिडेट ITI कर रहे हों उससे कोई भी रिलेटेड जानकारी उनको देने के लिए उनसे कहिएगा कि ये चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी अपडेट उनको भी हमेशा मिलती है, चाहे वो ITI की एक जॉब हो, चाहे सौ जॉब हो, चाहे कोई भी Post हो, हम उस पर आपको ITI के लिए हमेशा अपडेट्स प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।